A very warm welcome to all the aspirant of library and information science. सभी विद्यार्थियों का स्वागत है जो भी Library Science से BLIS, CLIS, MLIS कर रहे हैं, कर चुके हैं, या आप में से कई सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, गवर्नमेंट एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, पर आपको पता नहीं है कहाँ से फॉर्म निकल रहा है, कैसे हम अप्लाई करें। तो don't worry, आपके लिए ये सारे लेक्चर जो हमारे चल रहे हैं जिसमें जॉब के रिगार्डिंग हम कोई भी फॉर्म निकलता है तो उसको हम लेके आते हैं आपके सामने, और प्लस इंटर्नशिप कोई सा भी आपको करना है तो उसके लिए भी एक्सपीरियंस आपको लेना है तो उसके लिए भी सारी बातें हम बताते हैं। तो इस वाले जो फॉर्म है इसमें आपको इंटर्नशिप के रिगार्डिंग ही हम लेके आए हैं। तो आशा करते हैं आपको जो आज का लिखा है वो इन्फॉर्मेटिव लगेगा। और आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें ताकि बाकी जो नोटिफिकेशन है या फिर जो लेटेस्ट अपडेट है, डेवलपमेंट है, वो सारा आपके पास पहुंचता रहे। और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि नोटिफिकेशन जो है आपको जल्द से जल्द पहुँच जाए। तो देखिए आज हम लेके आए हैं DRDO का है ये आ, आ, मतलब तरह से ये नोटिफिकेशन निकला हुआ है, combat vehicle research and development DRDO क्या है, जो कि CHENNAI के CHENNAI से निकला हुआ है। Online application for eligible graduate diploma holding in engineering pass passed during 2019 to 20 and 21। तो उनके लिए है यहाँ पे, जो कि तमिलनाडु में मतलब आप लोगों का under the for undergoing one year apprenticeship training under the Apprenticeship Amendment Act 1973 के अकॉर्डिंग ये होगा। तो यहाँ पे कैटेगरी वन में देखिए, कैटेगरी वन ग्रेजुएट अप्रेंटिस, तो यहाँ पे फाइव नंबर पे आप देखें Library Science, जिसमें तीन है Number of Trainee प्लेस, यहाँ पे तीन इनको मतलब चाहिए। और मंथली आपको जो पैसे मिलेंगे वो नौ नौ हज़ार मिलेगा। और ड्यूरेशन ऑफ ट्रेनिंग की बात करें तो एक साल का यहाँ पे ड्यूरेशन है, तो आपको एक साल का एक्सपीरियंस हो जाएगा, क्योंकि बहुत सारे फॉर्म में एक साल का एक्सपीरियंस मांगते हैं, तो वहाँ पे आप इसको अप्लाई मतलब दिखा सकते हैं। बाकी यहाँ पे कैटेगरी सेकंड में आपके लिए नहीं है, आप इसको स्किप कर सकते हैं। और यहाँ पे फिर मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें कैटेगरी वन के लिए, तो degree in engineering and technology graduate by statutory university in relevant discipline. मतलब कि अगर आपने जैसे क्योंकि यहाँ पे BLIS आपने कर रखा है Library Science में, तो आपको यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। फिर a degree in engineering and technology graduated by statutory employment to grant such degree by the, यहाँ पे भी भाई सेम है मतलब। और फिर यहाँ पे थर्ड है graduate examination of professional body recognise by state. और ये सारी चीज़ें भाई है कि अगर आपने मतलब ग्रेजुएशन कर रखा है, सिंपली आपने ग्रेजुएशन कर रखा है तो आप इसके लिए एलिजिबल है। इसमें एक साल का आप Apprenticeship का मतलब कर सकते हैं यहाँ पे Library Science में। तो तीन पोस्ट हैं, आप ज़रूर इसमें अप्लाई करें, आपसे रिक्वेस्ट है। तो पूरी बातें बताते हैं। फिर यहाँ पे एज रिलैक्सेशन जो है वो जो भी गवर्नमेंट का रूल एंड रेगुलेशन होता है उसके अकॉर्डिंग आपको मिल जाएगा। और रिजर्वेशन ऑफ वैकेंसी की बात करें तो वो भी मतलब जो भी गवर्नमेंट का रूल होता है कि आपको इतना एज रिलैक्सेशन मिलेगा, जैसे O B C, S T, N S C, तो वो सब आपको मिल जाएगा, तो उसके लिए आप टेंशन ना लें। फिर यहाँ पे ड्यूरेशन ऑफ ट्रेनिंग आपको पहले ही बता दिया है, एक साल का जो ड्यूरेशन है यहाँ पे ट्रेनिंग के लिए। फिर प्रीवियस ट्रेनिंग एंड एक्सपीरियंस, यहाँ यहाँ पे देखिए candidates who have already undergoes और are currently undergoing apprenticeship under Apprenticeship Act 1973 and और having one year experience are not eligible to apply. जिन्होंने पहले ही से ही कर रखा है या फिर जो कर रहे हैं वो दोबारा इसमें अप्लाई नहीं कर सकते। एक ही साल के होता है तो सबके लिए मतलब सबको चांस मिलना चाहिए, तो इसीलिए ये सबको ही देते हैं चांस। फिर सिलेक्शन प्रोसीजर की बात करें तो यहाँ पे board of apprenticeship training is interested with the task of preparation of shortlisted form Uh, from the online uh, application data. Shortlisting of candidates will be done uh, based on the uh, percentage of marks obtained on the base prescribed qualification on the applicable to the respective discipline. जो भी आप लोगों का डिसिप्लिन है, आप लोगों का जितने भी मार्क्स वगैरह उसमें आए हुए हैं उसके बेसिस पे आपका सिलेक्शन होगा और फिर आपको बता दिया जाएगा कि मतलब आपका सिलेक्शन हो गया है। तो फिर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन ये सारी चीज़ें के लिए आपको वहाँ पे बुलाया जाएगा। तो यहाँ पे procedure for registration and submission of application की बात करें, कैसे मतलब आपको सारी चीज़ें करनी है, तो यहाँ पे दो कॉलम बनाया हुआ है। पहला जो है वो for student who have already enrolled, जो वो वाले स्टूडेंट जो पहले से ही एनरोल है national web portal and having और जो लॉगिन कर चुके हैं, तो उनके लिए है कि आपको कैसे यहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन करना है। और जो for the for student who not so far enrol in national web portal, जो नेशनल वेब पोर्टल पे पहले से एनरोल नहीं है तो उनके लिए है पहले आपको स्टेप वन में go to this link, link का जो uh, ये जो लिंक है इसका लिंक हम इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे ताकि आपको आसानी हो। यहाँ पे जाना है, फिर click click enrol, enrol click करना है। फिर थर्ड है कंप्लीट द एप्लीकेशन फॉर्म, जो भी जो भी डिटेल वगैरह आपसे मांगेगा वो सारा कंप्लीट करना है। A unique enrolment number first for each student will be granted, और वो लोग आपको एक यूनिक मतलब नंबर देंगे, एनरोलमेंट नंबर। फिर उसके बाद स्टेप सेकेंड होगा लॉगिन करना है। फिर यहाँ पे क्लिक एस्टेब्लिशमेंट रिक्वेस्ट मेन्यू, यहाँ पे एस्टेब्लिशमेंट रिक्वेस्ट मेन्यू पे क्लिक करना है। फिर क्लिक करना है फाइंड फाइंड एस्टेब्लिशमेंट और फिर थर्ड में अपलोड कर देना है आपको रिज्यूमे, फिर चूज़ करना है एस्टेब्लिशमेंट नेम जो भी आप मतलब जहाँ से भी आप करना चाहते हैं। फिर टाइप ऑफ टाइप की बात करें जैसे combat vehicle research and developmental establishment की बात करें, फिर यहाँ पे क्लिक अप्लाई और क्लिक अप्लाई अगेन दो बार करना है, फिर आपका हो जाएगा। तो ये पूरी बातें थी। चलिए अब नीचे यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे इंपॉर्टेंट डेट की बात करें तो ऑनलाइन, अच्छा हाँ, आप इसको ना स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, आपको अगर आ, देखना है तो यहाँ पे मैं आपको पूरा स्क्रीन कर देता हूँ ताकि आप इसको स्क्रीनशॉट ले लें। एक बार आप स्क्रीनशॉट ले लें वीडियो को पॉज करके, तो फिर ये हो गया। फिर यहाँ पे देखते हैं इंपॉर्टेंट डेट की बात करें तो ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट जो हो रहा है वो पाँच सात दो हज़ार इक्कीस से हो रहा है और last date for enrolling in N A T S portal की बात करें तो बीस सात दो हज़ार इक्कीस है और लास्ट डेट फॉर अप्लाइंग इसके अंदर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो अट्ठाईस सात दो हज़ार इक्कीस है। फिर duration of short listed short listing list जो है वो कब आ जाएगी, तीस सात दो हज़ार इक्कीस को आ जाएगी। और वेरिफिकेशन ऑफ सर्टिफिकेशन सर्टिफिकेट और shortlisted candidates को जो भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आपको नौ आठ दो हज़ार इक्कीस को बुलाया जाएगा। तो ये पूरा मतलब डिटेल था और ये जो भी लिंक है ये आपको लिंक मिल जाएगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। बाकी इसमें कुछ खास है नहीं, आप चाहे तो इसको पढ़ सकते हैं। ये इसका जो आ, ये जो ये नोटिफिकेशन है ये हम ग्रुप में डाल देंगे, जो व्हाट्सअप और टेलीग्राम का है, वहाँ से आप लोग पूरा डिटेल पढ़ सकते हैं। बाकी हमने सारा डिस्कस करा ही दिया है तो आपको उतना ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो आई होप आपको आज का जो लेक्चर है वो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। फिर भी कोई डाउट हो आपके मन में, कोई भी क्वेरीज हो तो प्लीज़ करके फ्री फील करें कोई भी क्वेश्चन पूछने के लिए। और आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें ताकि बाकी स्टूडेंट तक भी हमारा जो चैनल का चैनल का जो नोटिफिकेशन है वो पहुँच सके। तो मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।